Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक this video. Guys, ये एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी zodiac साइंस के लिए भी। ओके, सो स्टार्ट करेंगे हम आपकी रीडिंग को, देखने की कोशिश करते हैं आपके पर्सन इस वक्त में क्या सोच रहे हैं। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स इनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। देखिए यहाँ पर आपने वो एरो का निशान देखा होगा ना, ठीक है। सबसे पहले मुझे वहाँ आ, इस ये ये मुझे सबसे पहले यहाँ दिखाई दिया और इससे मेरा एक मेरे को एक वर्ड चैनल हुआ है, निशाना, ठीक है, निशाना। सो, कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस वक्त में ऐसा फील कर रहे हैं कि जैसे आपके पर्सन निशाने पर हैं, जैसे आपके पर्सन और आपका कनेक्शन निशाने पर है, लाइक टारगेट किया जा रहा है, ऐसा यहाँ पर मैसेज आ रहा है। लाइक आपको, आपके पर्सन को, आपके कनेक्शन को टारगेट किया जा रहा है, ऐसा इस पर्सन को फील हो रहा है। या फिर यूनिवर्स ने इस पर्सन को ये रियलाइज़ करवाया है कि आप दोनों कनेक्शन को तोड़ने की साजिश की जा रही है, या फिर कोई ऐसा काम कर रहा है, ठीक है। आप दोनों को टारगेट किया जा रहा है, आप दोनों को निशाना बनाया जा रहा है, ठीक है। आप किसी की जेलसी का हिस्सा बन गए हैं, किसी की जलन भावना का आप हिस्सा बन गए हैं, आपका कनेक्शन हिस्सा बन गया है। इस तरीके से आपके पर्सन सोचते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए यहाँ पर ऐसा मैसेज है कि आपका जो पर्सन है, हमेशा से इस पर्सन की जो थ्री डी सोच रही है ना, तो जैसे मैंने देखा कि वहाँ पर ऐसा you know third dimension एक एनर्जी मेरे को यहाँ पर फील हुई और एकदम से उसके ऊपर वैक्स गिरी। तो यहाँ पर पता नहीं कहीं ऐसा मैसेज आया कि आपके पर्सन की जो थ्री डी के इल्यूजन्स और भ्रम है ना, वो एकदम से ऐसे ब्रेक होकर बिखर गए हों। मतलब यहाँ पर ऐसा मैसेज आ रहा है कि जितने इस पर्सन के इल्यूजन्स थे, थ्री डी के इल्यूजन्स, थ्री डी के भ्रम कह लो, थ्री डी की चीज़ें कह लो, ठीक है, वो यहाँ पर नज़र आती हैं कि इल्यूजन्स जैसे इस पर्सन के ब्रेक हो रहे हैं। मतलब जैसे होता है ना कि आप अपना मानकर लोगों को बैठे हो कि ये आप, आपका अपना है, ये हितैषी है, वो है, वो है, मतलब इस तरह की चीज़ें आपके पर्सन को कभी समझ में नहीं आई कि जैसे आप कहते हो कि मेरे ब्लड रिलेशन है, ये मेरे अपने हैं, बट आपका सबके साथ ना कर्मों का संबंध होता है पिछले जन्म से, ठीक है। सो हाँ, वो बात सच है कि थ्री डी में वो आपके ब्लड रिलेशन हैं, आपके अपने हैं, आपके अपने हैं, लेकिन <laughs> इनके साथ आपका एक्चुअल कनेक्शन क्या है, सोल लेवल पर क्या कनेक्शन है, वो आपके साथ वही व्यवहार करते हैं। उनका जिस तरीके से भी आपका सोल का कनेक्शन रहा होगा आपके साथ, उसी तरीके का व्यवहार वो आपके साथ करते हैं। अच्छा तो अच्छा, बुरा तो बुरा, ठीक है। सो, जैसे फाइव डी कनेक्शंस के बारे में या सोल कनेक्शंस के बारे में या कर्म के बंधन के बारे में, ये सारी चीज़ों की नॉलेज ऐसे आपके पर्सन को परमात्मा ने दी हो। ये ऐसा भी हो सकता है कि आपके पर्सन के अंदर से ही एनर्जी फ्लो हो रही है या फिर आपके पर्सन के अंदर से ही इस तरीके के ज्ञान उत्पन्न हो रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि जब आपके चक्र खुलना स्टार्ट हो जाते हैं तो नेगेटिविटी भी सरफेस आती है और आपके अंदर अगर कुछ पूर्व जन्म का अच्छा पड़ा हुआ है जो आपने सीखा था, कोई ज्ञान आपके पास है, कोई कला आपके पास है, कुछ भी, तो वो भी सरफेस आती है। तो आपको आपके क्वेश्चन के आंसर अंदर से मिलने लगते हैं, आपके आसपास से मिलने लगते हैं, कहीं ना कहीं से यूनिवर्स आपको आंसर करने लगता है। सो वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर स्ट्रांगली नजर आई है, ठीक है। मतलब जैसे आपके पर्सन ये कह रहे हो कि कोई अपना होता ही नहीं है, ठीक है। एक्चुअली में <coughs> सब अपने अपने बारे में ही सोचते हैं। और आप थ्री डी में भी कई बार ऐसे लोगों को जज कर सकते हो कि आप देखो, अगर जब तक आप उनके मन से काम कर रहे हो, उनके लिए काम कर रहे हो, तब तक वो आपसे बहुत खुश रहेंगे। और जैसे ही आपने उनके मन के अगेंस्ट जाकर कुछ काम किया या फिर अपनी मर्जी का कुछ चलाने की कोशिश की, तो सब आपको समझ में आ जाएगा कि कौन कितना आपको चाहता है या कौन एक्चुअली में क्या है। सो वो एनर्जी आपके पर्सन की मुझे दिख रही है। बेसिकली काफ़ी सारे लोगों के चेहरे आपके पर्सन के सामने आए हो सकते हैं और ये चीज़ें आपके पर्सन के थ्री डी इल्यूजन्स को टोटली ब्रेक करके रख देंगी, ऐसा भी यहाँ मैसेज है। देखिए, जब एक फेमिनिन डिटैचमेंट में जाती है तो उसको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत सारा कुछ उसने देखा होता है और वो वैसे भी ज़्यादा थ्री डी लाइफ से अटैच होती भी नहीं है, बहुत ज़्यादा उसको फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन मैस्कुलिन्स जो होते हैं बहुत स्ट्रांगली अटैच्ड होते हैं अपनी थ्री डी लाइफ से। जब ये अपनी थ्री डी लाइफ से हटते हैं या फिर ये जब डिटैचमेंट में जाते हैं, तो ये ऐसे डिटैचमेंट में जाते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि आपसे तो फिर भी एक बार को आपने आपसे धोखा बर्दाश्त हो गया, बट मैस्कुलिन्स को ये चीज़ बहुत मुश्किल में हज़म होगी या फिर उनको ये बहुत मुश्किल से आ, वो इस चीज़ को टॉलरेट कर पाएंगे। उनके लिए बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि वो इस चीज़ को बर्दाश्त करें। सो यहाँ पर वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही कि ये बंदा या बंदी जो भी है, जो लोग भी इस तरह की ऊर्जा में है, वो स्ट्रांगली डिटैचमेंट में जाएंगे, स्ट्रांगली डिटैचमेंट में, जैसे वो छोड़ ही देंगे आधी चीज़ें, मतलब आधी से ज़्यादा ही लग रही मुझे, लग रहा है अस्सी परसेंट चीज़ें छोड़ देंगे।
ठीक है। यहाँ पर मुझे ना वो यहाँ स्टमक की भी एनर्जी मिल रही है, सो मुझे लग रहा है इस पर्सन को डाइजेशन प्रॉब्लम भी है इस वक्त में, अ, पेट से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। जब आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा की जो नेगेटिविटी है सरफेस आती है तो, अ, या फिर आप साधना में ज़्यादा आगे जाते हैं तो यही वाली, अ, ये चीज़ होती है। हालांकि आपके पर्सन की नेगेटिविटी की वजह से मुझे दिखाई दे रही है। देखिए यहाँ पर कैसा मैसेज आ रहा है, यहाँ पर देखिए एनर्जी यहाँ से उठना स्टार्ट हुई है ऊपर की तरफ से, मतलब एनर्जी यहाँ से उठना स्टार्ट करती है और फिर ऐसे करके यहाँ पर सर्कल बनाती है, ठीक है। मतलब, अ, आप ऐसे समझिए कि एक व्यक्ति यहाँ पर खड़ा हुआ है तो उसके नीचे की तरफ से ऊर्जा उठना स्टार्ट करेगी, फिर क्राउन चक्रा से बाहर निकलेगी तो ऐसा सर्कल बनाएगी, इस तरफ से निकलेगी तो ऐसा बनाएगी, ये एनर्जी फील्ड बनाती है। तो वो एनर्जी फील्ड बनते हुए मुझे नज़र आ रहा है इस पर्सन का, पूरा तो नहीं बना है बट यस, जैसे, आ, मतलब जैसे जैसे ये एनर्जी फील्ड पूरा बनता जाएगा और जितना ज़्यादा ये स्ट्रांग होता जाएगा उसी को हम कहेंगे स्ट्रॉन्ग ऑरा, ठीक है। तो ये एनर्जी यहाँ पर है, यहाँ पर वी लेटर है, ओके। अच्छा, किसी का सवाल था कि, अ, जब हम हमारे साथ चीज़ें हो रही होती है तो हमसे रिलेटेड लोगों के साथ भी होता है क्या? देखिए आपके साथ जो भी चीज़ें हो रही होती हैं, आपकी जो भी एनर्जीज, अ, ऊपर की तरफ उठ रही होती हैं, आपके अंदर जो भी, अ, डिवाइन एनर्जी जाग रही होती हैं, तो उसका जो असर है वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप पे पड़ता है, आपके पर्सन पे तो पड़ता ही है, आपको ये तो मालूम ही है कि वो कहीं भी हज़ारों किलोमीटर दूर उस पर तो पड़ना ही पड़ना है। उसके अलावा आपकी <laughs> आसपास के लोगों पर भी पड़ता है। उसके बाद आपके you know जो आसपास के लोग, मतलब आपकी फैमिली हो गई, उसके बाद जो आपके, अ, जहाँ पर आप रहते हो, आपके जो भी नेबर्स हैं उनके ऊपर भी, ठीक है। मतलब यहाँ पर इस तरीके की, अ, मैसेज आते हैं कि, अ, कहीं ना कहीं उस चीज, मतलब एक जगह अगर कहीं पर शक्ति जागृत हो रही है तो उसका असर बहुत सारे लोगों पर देखने को मिलता है। ये काफ़ी बड़ा एरिया कवर होता है। सो वो भी कहीं ना कहीं जिसने भी सवाल किया था <coughs> तो ऐसे होता है। तो जब आप कुछ, जब आपके अंदर, अ, वो चेंजेस आते हैं ना, तो आपसे जुड़े हुए काफ़ी सारे लोग, ठीक है, उन सब पर प्रभाव पड़ना स्टार्ट होता है, चाहे वो अच्छे हों चाहे बुरे, ठीक है। बुरे होंगे तो सबक सिखाई जाएगी, अगर अच्छे होंगे तो उनको ब्लेसिंग मिलेगी, ठीक है। सब अपने अपने लेसन्स लर्न करेंगे। सो ये जिसका भी सवाल था, और कोई भी सवाल हो आप लिख सकते हो comment section में बेझिझक, ठीक है। मुझे क्वेश्चन के आंसर करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। यहाँ पर वाई लेटर है, और जो भी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं व्हाट्सएप पर डिस्क्रिप्शन नंबर, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर है, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। दूसरा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साइकिक टैरो Shivi888, जिसमें स्पिरिचुअल इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आती है तो आप वो चैनल भी देख सकते हैं। अदरवाइज़ तो आप देखते रहिए जो भी आपको पसंद आता है, ठीक है।
हम्म। देखिए आपके पर्सन के कान के पास आज भी लोग सुरताल बजाते रहते हैं, लोग आज भी बहुत सारे लोग हैं जो इस पर्सन की ज़िंदगी के अंदर टिके हुए हैं, ये उसके कान को भरने के लिए, ठीक है। जैसे इस पर्सन को ना सब में ही ना एक अजीब तरीके से चिढ़ महसूस होती है, जैसे वो आसपास आते हैं ना उस पर्सन के कान में कुछ बोलने के लिए। देखिए यहाँ पर ना आपका बना बनाया कनेक्शन ख़राब किया है लोगों ने बहुत ज़्यादा आपके पर्सन को भर के, ठीक है। मतलब ये भी तो एक तरीके की नेगेटिविटी है, ज़रूरी थोड़ी कि आपके ऊपर कोई ब्लैक मैजिक ही हुआ हो या कुछ अलग ही हुआ हो। कुछ लोग आपसे चिढ़ते हैं, जलते हैं, या आपके पास्ट लाइफ से आए हुए कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनके साथ आपका कनेक्शन पास्ट में अच्छा नहीं रहा, तो ये आज इस लाइफ टाइम में आपके कनेक्शन को बिगाड़ने की भरपूर कोशिश करते हैं। कुछ का कुछ बोलेंगे आप दोनों के बीच में, झूठी बातें फैलाएंगे, एक दूसरे के प्रति कान भरेंगे। तो ऐसे लोगों से आपके पर्सन पता नहीं क्यों मुझे घिरे हुए नजर आते हैं, जैसे आपके पर्सन के कान इस ऐसे लोगों से घिरे रहते हैं, यानी कि इस तरीके के लोग आपके पार्टनर के आसपास मौजूद हैं। एंड ऑब्वियसली बात है, जब इस तरीके के लोग आपके पार्टनर के आसपास मौजूद हैं तो अपने इंट्यूशंस को तो ये पर्सन फॉलो कर नहीं पाएंगे। यहाँ पर मेरे व्यूअर्स के लिए एक मैसेज आ रहा है कि इस वक्त में ना यहाँ पर आप दिल से काम लें, ठीक है। यहाँ पर एक हार्ट नज़र आ रहा है <clears throat> और पेशेंस से काम लें, ठीक है। मतलब देखिए इस तरह की चीज़ें देखने के बाद ऑब्वियस सी बात है आपको काफ़ी गुस्सा आता है और आपको मन करता है कि आप गुस्से में इस पर्सन से बहुत कुछ बोले, चीखें चिल्लाएं। बट जैसे आपको मैसेज आ रहा है कि आप थोड़ा पेशेंस से बात करें अगर करते हैं तो, और बाकी सारी चीज़ें यूनिवर्स पर let go कर दें, ठीक है, उन्हें ही हैंडल करने दें। ऐसा यहाँ पर आपके लिए मैसेज है। देखिए यहाँ पर आप लोगों की तरफ ना एक मैसेज आ रहा है, जैसे यूनिवर्स आपको मैसेज देना चाहता हूँ कि आप इस कनेक्शन पे कंप्लीट सरेंडर करें, ठीक है। किसी भी चीज़ को आपको कंट्रोल नहीं करना है, ना ही आपको किसी भी चीज़ को संभालने की ज़रूरत है, आप बस कंप्लीट सरेंडर कर दीजिए। जैसे आपने वो एक, एक you know एक ऐसे समझ लीजिए जैसे मान लीजिए एक बाउल है, बाउल में बहुत सारी मिट्टी है और उसको आपने आ, किसी टैप के नीचे, टैप खोल दिया आपने और उस बाउल को आपने नीचे लगा दिया और उसमें पानी आ रहा है, ऊपर ओवरफ्लो होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है। तो आप देखेंगे एक टाइम के बाद वो पूरा का पूरा जो पानी है ना वो क्लियर हो गया, जो मिट्टी का पानी था, जो गंदा था, वो पूरा क्लियर हो जाएगा। उसी तरीके का मैसेज यहाँ पर कुछ आ रहा है कि आपको ना बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने हैं। अब आपको ना जैसे यूनिवर्स को आपने सरेंडर कर दिया ना, जब एनर्जी यूनिवर्स की काम करना स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक सारी चीज़ें जो नेगेटिव है वो हट जाएंगी, ठीक है। आपको बस थोड़ा सा पेशेंस रखना है और थोड़ा सा समय देना है, ठीक है। बस ये आपके लिए मैसेज आ रहा है। देखते हैं कार्ड्स क्या बताते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। देखिए यहाँ पर जो मैसेज आ रहा है ना वो आ रहा है आप लोगों के लिए, आ, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर एरीज, लियो, सेजिटेरियस, ठीक है। वैसे मैं जोडियक साइन, सभी जोडियक साइन के लिए रीडिंग करती हूँ, लेकिन यहाँ प्रोमिनेंट है एरीज, लियो, सेजिटेरियस, ठीक है। ओके, तो आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है? देखिए सबसे पहले तो आपके जो पर्सन हैं वो आ, इनको ऐसा लग रहा है कि वो जेलसी के शिकार हो गए, ठीक है, जलन का, जलन के शिकार हो गए। यहाँ पर अगन अग्नि नज़र आ रही है। जैसे ये मैसेज मुझे वहाँ भी मिला था, ऐसे इस पर्सन को लगता है कि लोग जलते हैं और उस जलन के कारण आज इनकी लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। मतलब आपके जो पर्सन है इनकी एनर्जी आपको लेकर कुछ इस तरीके की है कि आपको लेकर हमेशा ही दो राह पर ये पर्सन रहते हैं, टू ऑफ वंस। देखिए मैं आपको एक चीज़ यहाँ से गाइड करना चाहती हूँ, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है और यहाँ पर जो मैसेजेस आ रहे हैं उसके उसके अकॉर्डिंग एक चैनलिंग हुई है। यूनिवर्स को यूनिवर्स को सब लोग अपने फेवर में चाहते हैं, बट एक बात यहाँ पर जैसे यूनिवर्स गाइड करना चाहते हैं, क्योंकि सभी लोग यूनिवर्स से जस्टिस चाहते हैं, ठीक है। पर यहाँ पर यूनिवर्स का एक मैसेज आ रहा है कि यूनिवर्स हमेशा उसके पक्ष में काम करता है जो सही है, जिसने खुद ने कुछ गलत नहीं किया है, ठीक है। मतलब जहाँ पर सत्य का साथ है वहाँ ईश्वर का साथ है, ठीक है। अगर आप सही हैं, सत्य हैं और आपने कुछ गलत नहीं किया है तो आपको परमात्मा का पूर्ण साथ मिलेगा। लेकिन अगर आपने खुद गलत किया है, जानते बूझते आपने गलत किया है, और आ, मतलब आपकी खुद की भी गलती रही है और आप आपके साथ कुछ गलत हुआ है तो आप यूनिवर्स का फेवर मांग रहे हैं, तो यूनिवर्स का एक सीधा मैसेज है कि आपको आपके कर्मा का रिजल्ट मिला है, ठीक है। जो लोग भी यहाँ पर हैं ये सबके लिए नहीं होगा मैसेज, लेकिन निकल कर आया है क्योंकि सब यूनिवर्स से जस्टिस मांगते हैं, बट यहाँ पर यूनिवर्स आपसे आस्क करते हैं कि आप पहले खुद में झांकिए कि कहीं आप गलत तो नहीं थे किसी जगह पर। अगर आप गलत हैं तो आपको आपके कर्मों का दंड मिला है, ठीक है। आपको अगर आप गलत नहीं हैं, आपने किसी के साथ गलत नहीं किया है, कोई भी आपकी गलती नहीं थी, ठीक है, तो आपको आपका जो जस्टिस है वो बेस्ट जस्टिस जो है वो आपको ज़रूर मिलेगा। लेकिन इस टाइम पर जितने भी लोग परेशान हैं और जो यूनिवर्स से बोल रहे हैं कि मुझे जस्टिस चाहिए, मेरे साथ गलत हुआ है, तो यूनिवर्स उनसे आस्क कर रहा है कि आप कृपया कर ये बताएं कि आपने तो कोई गलती नहीं की थी, ठीक है, क्योंकि अगर आपने गलती की थी आपको पता है कि मेरे से गलती हुई है, मैंने गलत किया है, जानते बूझते गलत किया है, तो ये आपके <laughs> कर्मों का दंड है, ठीक है। <laughs> ये आपको जो मिला है वो आप ही के कर्मों का दंड है, ठीक है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो बिल्कुल जिनकी कोई गलती नहीं रही है, जिनको सामने से ही वार सहने पड़े हैं, ठीक है। हालांकि उन गलती तो उनकी भी पास्ट लाइफ में कुछ ना कुछ रही होगी, लेकिन ये ठीक है, आपको आपका you know justice मांगना या समझना अभी समझ में आता है क्योंकि आपको आपकी चीज़ों के बारे में नहीं मालूम। लेकिन जिनको मालूम है कि उनसे गलती हुई है और वो अपनी गलती पर पछताते हैं, तो उनके लिए मैसेज है कि आप अपनी गलतियों की माफ़ी मांगें। हालांकि माफ़ी मांगने का मैसेज यहाँ सबके लिए निकल कर आया है, ओके। <coughs> यहाँ पर six of wands and eight of wands की एनर्जी है। आपके जो पर्सन है वो आपको लगातार यहाँ पर अपनी जीत के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मतलब इस पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि इन्होंने अपने अपने आप को जिताने के लिए आपका यूज़ किया है। यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जैसे यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रही है कि हमेशा तब बात कर लेना आपसे जब ये जीत जाते हैं। एक पर्सन, इस पर्सन ने एक चीज़ जो गलत आपके साथ की है वो यहाँ पर ये निकल कर आई, जिस पर इस पर्सन को बेहद ही पछतावा है, वो ये कि जब ये पर्सन <coughs> पहले तो ये पर्सन आपके साथ कंपटीशन करते हैं और आपकी ही एनर्जी को लेकर ये पर्सन जीतते हैं, और जब ये जीत जाते हैं तो आपके पास वापस आ जाते हैं। और ऐसा इस पर्सन ने आपके साथ कई बार किया हो सकता है, यानी कि मल्टीपल टाइम आपके साथ ये चीज़ की, की गई है और आपने इस पर्सन को माफ़ किया है, ठीक है। मतलब इस पर्सन ने क्या किया है कि आप दोनों बातचीत करते हैं, उसके बाद आप दोनों के बीच में कुछ झगड़ा हो गया या फिर कोई कंपटीशन की एनर्जी आ गई, तो आप दोनों की बातचीत बंद हो गई। उसके बाद जब रिजल्ट आया और आपके पर्सन को सक्सेस मिली या जीत मिली, या फिर आपके पर्सन की बात सच निकल गई, आपके पर्सन की तरफ चीज़ें सही तरीके से बैठ गई, तो ये पर्सन फिर से रिटर्न आ गए, फिर से इस पर्सन ने पैचअप कर लिया। ये जो इन्होंने किया है ना, तो ये माफ़ी के लायक नहीं है, माफ़ी काबिल नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को जैसे यहाँ पर आपने कई बार टॉलरेट किया है कि आपके पर्सन जब उनकी लाइफ में सब कुछ ठीक हो जाता है जब कुछ बिगड़ जाता है तो आपके पास आते हैं, ठीक है, और जब कुछ सब कुछ ठीक हो जाता है तो वापस से अपना वही वाला बिहेवियर दिखाने लगते हैं, और फिर कुछ बिगड़ जाता है तो फिर उनका बिहेवियर ऐसा हो जाता है, और उसके बाद फिर से वैसा बिहेव, मतलब बिहेवियर में चेंज आता रहता है इस पर्सन के। तो यहाँ पर एक मैसेज। दूसरा ये two of wands and king of, आज तक भी ये पर्सन आपको लेकर श्योर नहीं रह पाए, क्योंकि इनके आसपास जो चीज़ें थी या जो लोग थे, ठीक है, आ, मतलब जो इल्यूजन्स थे, उनकी वजह से इस पर्सन ने कभी भी एक सही डिसीजन या मतलब से कहते हैं टू ऑफ वॉन्ड्स, आपके साथ साथ इस पर्सन को हर चीज़ चाहिए थी। मतलब इस पर्सन को ये नहीं फील हुआ कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ आप चाहिए। जैसे कल की रीडिंग जो मैंने डाली थी उसमें मैंने जब ये चीज़ बोली थी तो किसी ने मुझसे comment section में ही पूछा था कि अगर कोई इंसान आपको बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप उसे पाने की पूर्ण कोशिश करेंगे, ठीक है। व्यक्ति को आप पसंद नहीं होते तो आपके साथ कनेक्शन में नहीं होता, पर प्रॉब्लम यहाँ पर ये होती है कि जब उसकी लाइफ में उसे ऑप्शंस मिलते, प्रायोरिटी बनाने का मौका मिलता, तो अपने फ़ायदे की बात सोचता है और बिल्कुल इस कार्ड की तरह वो उसको चुनता है जिसको उसको लगता है कि इसको पाना थोड़ा मुश्किल है, और जब वो उसका उस चीज़ का चुनाव कर लेता है और दूसरी वाली चीज़ को इग्नोर कर देता है, तो अगर वो दूसरी वाली चीज़ बहुत ज़्यादा प्रीशियस है तो आने वाले समय में उसको समझ में आता है कि उसने पत्थर <clears throat> चुना हीरे की बजाय, ठीक है, उसके हाथ में पत्थर और हीरा दोनों लगे हुए थे, लेकिन उसने ये किया है। और कहीं ना कहीं जब बात इमोशंस की या फीलिंग्स की आती है तो उस व्यक्ति को उस वक्त पर नहीं समझ में आ रहा होता है कि वो सामने वाले के लिए क्या फील करता है या कितना स्ट्रॉन्ग फील करता है, क्योंकि सामने वाला व्यक्ति उसकी ज़िंदगी में अवेलेबल है। लेकिन जब वो अवेलेबिलिटी नहीं रहती है, वो व्यक्ति चला जाता है और उस उसको अकेले डील करना पड़ता है, तो उसे समझ में आता है कि सामने वाला इंसान वास्तव में मेरे लिए इम्पोर्टेंट था, मैंने ही उसकी कद्र नहीं की, ठीक है। तो ये चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको सामने वाले व्यक्ति के जाने के बाद समझ में आती हैं। जो पहले समझ जाए वो जाने नहीं देगा, ये सच बात है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो उसके अंदर था नहीं, हाँ रियलाइज़ उसको बाद में होगा, ये ज़रूर हो सकता है। ये चीज़ यहाँ पर है। एंड किंग ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी है, ठीक है। आप इस पर्सन की रूडनेस का बहुत ज़्यादा शिकार हुए हो और आपके पर्सन जो है उन्हें ऐसा लगता है वो लोगों की जलन का शिकार हुए हैं, मतलब आप इस पर्सन की रूडनेस का शिकार हुए, उनकी इनके आ, हट वाले बिहेवियर जो होते हैं ना, हटीले बिहेवियर, उनके शिकार आप हुए हैं और आपके जो पर्सन हैं वो लोगों की जलन के शिकार हुए हैं, ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है। मतलब टिट फॉर टैट, जिस जैसे को तैसा, ठीक है, जो आपने दिया वही लौटा, अलग तरीके से लौटा पर लौटा ज़रूर, ठीक है। आपने सामने वाले को अपने अपनी पर्सनैलिटी से कंफ्यूज करके रखा, क्लैरिटी नहीं दी उसे और परेशान करते रहे, ठीक है, इल्यूजन्स में डाले रहे सामने वाले को और हमेशा ही अपनी मर्ज़ी का काम किया, जिसकी वजह से सामने वाले को बहुत तकलीफ़ हुई। आपके आसपास भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो मैनिपुलेटिव हैं, जो जेलस जेलसी रखते हैं, उनके भी सामने आ रहे हैं आपके पार्टनर के चेहरे, मतलब आपके पार्टनर के सामने लोग के भी चेहरे आ रहे हैं, तो उन्हें भी समझ में आ रहा है कितने जेलस लोग उनके आसपास मौजूद हैं जिन्हें वो अपना मान रहे हैं।
और जिनके बिहेवियर से आपके पर्सन को, जिनकी जेलसी, जिनके बिहेवियर, जिनके जलने से आपके पर्सन को कष्ट है, ठीक है। तो ये रीडिंग में यहाँ पर निकल के आया है। एग्जैक्टली ऐसे ही मैसेजेस निकल कर आ रहे हैं कि मतलब यहाँ पर इंसान ये कहता है कि मुझे ये चीज़ मिली, परमात्मा ये कहता है कि देने दिया क्या था, ठीक है, दिया क्या है, पहले देखो कि क्या बांट रहे हो या क्या बांटा है पास्ट में। आ, सबको देखना, अगर अच्छा बांटे हो तो अपनी फिक्र नहीं करो, ठीक है ना। सो ये एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई क्योंकि आपके पर्सन ऐसा सवाल करते हैं मेरे साथ ऐसा क्यों, ठीक है। सो ये एनर्जी है। देखते हैं अल्फ़ाबेट्स क्या हैं। ये तो थ्री सिक्स नाइन हो गया, यहाँ पर थ्री सिक्स नाइन नंबर है, ए के ओ एन और एस डब्ल्यू जी यहाँ पर लेटर्स हैं, ठीक है। ये आपके पर्सन की एनर्जी है। ओके सो गाइस, ये आप लोग के लिए रीडिंग है। आपको जैसी भी रीडिंग लगी हो मुझे comment section में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.